फ्रेंड्स, दिवाली के त्यौहार की ये जो तैयारियाँ आप सभी ने शुरू कर ही दी होंगी और सबके घरों पे जो इस टाइम पे मिठाइयाँ भी खूब बन रही होंगी। तो आज मैं आपके लिए इंस्टेंट बनने वाली चार ऐसी बर्फ़ी की रेसिपीज़ लेकर आई हूँ जिन्हें बनाने के लिए आपको ना तो गैस जलाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही मावा या चाशनी की। और ये वाली जो हम बर्फ़ी आज बनाएंगे ना, इन सब रेसिपीज़ को आप पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर लोगे। तो I hope आपको आज की ये रेसिपीज़ अच्छी लगेंगी। तो चलिए फिर मेरे साथ आप भी दिवाली की ये वाली मिठाइयाँ जो बनाइए और इन्जॉय कीजिए। तो सबसे पहले हम जिस बर्फ़ी को बनाने वाले हैं, इसे बनाने के लिए आपने 10 से 12 बादाम और 10 से 12 ही लेने हैं काजू और दो हम इसमें डालेंगे हरी इलायची और इन सबको पीसकर इसका एक फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। आप ड्राई फ्रूट्स इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में भी डाल सकते हैं। अब हमने खुले बर्तन में दो चम्मच डालना है देसी घी और घी है वो ना तो जमा होना चाहिए ना ही पूरी तरह से मेल्टेड। आपने इस तरह का देखिए घी लेना है, एक बार इसका टेक्सचर देख लीजिए, इस तरह का क्रीमी सा टेक्सचर घी का होना चाहिए। तो दो चम्मच हमने इसमें घी डाल देना है और इसी के साथ आधा कप हम इसमें डालेंगे जैगरी पाउडर, जो गुड़ की शक्कर आती है। आप इसको चाहें तो चीनी से भी बना सकते हैं, तो इस टाइम पे आप इसकी जगह पे इसमें आधा कप है जो चीनी भी डाल सकते हैं। अब आपने शक्कर को है जो इसमें घी में अच्छी तरह से देखिए मिला देना है, बिल्कुल स्मूथ सा इसका एक टेक्सचर आ जाना चाहिए। आपने इसको इतना अच्छी तरह से मिलाना है। और इसके बाद हमने ये एक कप लिए हैं भुने हुए चने। चने हैं जो इनका छिलका उतरा होना चाहिए। अब हम इन चनों को जो एक मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। इस तरह से देखिए ये पाउडर इसका बन जाएगा। इसके बाद हमने जिस बर्तन में शक्कर डाली थी ना उसी में इसको निकाल लेंगे और साथ में हमने जो ड्राई फ्रूट्स रखे हुए थे ना पीस कर वो भी इसमें डाल देंगे। इन सबको आपने हाथों से अच्छी तरह से मिला देना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे उबला हुआ ठंडा दूध। गर्म दूध आपने इसके लिए यूज़ नहीं करना, दूध इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालते जाना और इसको हाथों से अच्छी तरह से मिलाते जाना है। अब हमने इस बर्फ़ी का जो टेक्सचर रखना है ना वो एक डो की तरह नहीं लेके आना, आपने सिर्फ देखिए ऐसे इसको आराम से मिलाते जाना और मिक्सचर थोड़ा खिला खिला सा रखना है। इसके बाद जिस भी थाली या ट्रे में आपने बर्फ़ी जमानी है उसको थोड़ा सा घी या ऑयल से ग्रीस कर लीजिए और बीच में मैंने लगा दिया बटर पेपर। अब हम ये बर्फ़ी वाला मिक्सचर इसमें फैलाकर अच्छी तरह से सेट कर देंगे। तो जैसा हमने इसका टेक्सचर रखा ना बस वैसा ही आपने रखना है। और इसको पंद्रह मिनट के लिए या तो फ्रिज में रख दीजिए या बाहर ही छोड़ दीजिए। पंद्रह मिनट में ये देखिए बर्फ़ी हमारी जमकर बिल्कुल तैयार है। और अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा लगा रही हूँ सिल्वर वर्क, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते लगाना तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसके पीसीज आप जैसे भी चाहें जिस भी शेप में चाहें कट कर सकते हैं। मैं देखिए इस तरह से इसके पीसीज कट कर रही हूँ और बहुत ही बढ़िया हमारी जो बर्फ़ी है वो बनकर तैयार हो गई है। इस बर्फ़ी को आप हफ्ता भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। इसी तरह से हम जो दूसरी बर्फ़ी बनाने वाले हैं ना, ये भी खाने में बहुत टेस्टी बनती है। तो इस बर्फ़ी को बनाने के लिए आपने सबसे पहले तीन कप लेना डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा।
तीन कप हमने नारियल का बुरादा और इसमें एक से डेढ़ कप हम डालेंगे पिसी हुई चीनी। मीठा आप चाहें तो थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, पर इतनी चीनी इसमें आराम से लग जाती है। चीनी और नारियल के बुरादे को हम अच्छी तरह से मिला देंगे। इसी के साथ दो से तीन चम्मच हम इसमें डालेंगे दूध की मलाई और थोड़ा सा हमने डाला है हरी इलायची का पाउडर। दूध की मलाई ना इसको एक क्रीमी टेक्सचर दे देगी। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे उबला हुआ ठंडा दूध। एकदम से आपने दूध नहीं डालना और इसको ना ही हमने एक डो फॉर्म में लेके आना है, बस ये खिला खिला सा हमारा मिक्सचर रहना चाहिए, तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालते जाइए और इसको ऐसे हाथों से अच्छी तरह से मिलाते जाना है। आ, जैसे मैंने आपको बोला ना, आप चाहें तो इसमें जो हमने दूध की मलाई डाली थी ना उसकी क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से इसकी एक बाइंडिंग आ रही है, बस हमने इसको आटे की तरह नहीं गूंदना। अब हम इसको दो बराबर हिस्सों में बांट लेंगे और जिस भी थाली या ट्रे में आपने बर्फ़ी जमानी है ना उसको घी या ऑयल से ग्रीस कर लेना और उसमें जो एक हमने हिस्सा है ना वो इस तरह से फैला देंगे, ये देखिए। और साथ में आप इसके टेक्सचर का भी ध्यान रखना है, जैसा हमने ये रखा है ना बस वैसे ही आपने रखना, तो बर्फ़ी बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगी। अब हमने जो दूसरा हिस्सा रखा था उसमें थोड़ा सा मैंने डाल दिया पिंक फूड कलर, आप जिस भी कलर में चाहें इसको बना सकते हैं और इसको भी अच्छी तरह से मिला देंगे। इसके बाद हमने जो ट्रे में वाइट वाला हिस्सा रखा था ना वो देखिए थोड़ा सा सेट भी हो चुका है। तो अब हम इसके ऊपर ये वाला मिक्सचर फैला देंगे और इसको भी इस तरह से सेट कर देंगे। तो ये देखिए डबल लेयर की हमारी ये वाली जो बर्फ़ी है बनकर तैयार हो जाएगी। पंद्रह मिनट के लिए आपने इसको ऐसे ही छोड़ देना या फ्रिज में रख देना और पंद्रह मिनट के बाद मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ। बहुत ही बढ़िया ये बर्फ़ी जमकर तैयार हुई है। और मैंने इसके ऊपर जैसे सिल्वर वर्क लगाया है ना, बिल्कुल ऑप्शनल, आप चाहें तो लगा सकते हैं, अदरवाइज़ इसको ऐसे ही रख सकते हैं। और अभी मैं आपको इसके पीसेस भी निकाल कर दिखा देती हूँ। ये देखिए इंस्टेंट बनने वाली ये बर्फ़ी है और इसमें आपको घी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस बर्फ़ी को भी आप जो आराम से हफ्ता भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। इसी तरह से हम ये वाली जो बर्फ़ी बनाने वाले हैं ना, इंस्टेंट मावा की ये बर्फ़ी है और खाने में बहुत टेस्टी बनती है। तो इस बर्फ़ी को बनाने के लिए हमने पंद्रह से बीस लेने हैं काजू और इनको एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल देना है। एक कप हम इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा और इसी के साथ आधा कप हम इसमें डालेंगे milk powder. आप चाहें तो एक कप तक milk powder भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और साथ में ही हम इसमें जो छः से सात चम्मच डाल देंगे चीनी के, क्योंकि milk powder भी मीठा ना तो चीनी मैं इसमें थोड़ी सी कम डाल रही हूँ। और इन सबको हमने अच्छी तरह से पीस लेना है। आप चाहें तो इसमें दो हरी इलायची भी इस टाइम पे ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए इस तरह से हमने इन सबको जो अच्छी तरह से पीस लिया। अब इसको एक निकाल लेंगे बर्तन में और इसमें बाइंडिंग के लिए हम डालेंगे उबला हुआ ठंडा दूध। थोड़ा थोड़ा करके हमने इसमें दूध डालना और इसको अच्छी तरह से मिलाते जाना। एकदम से आपने ज़्यादा दूध इसमें नहीं डाल देना। और जैसे मैंने आपको बोला, आप चाहें तो जितना इसमें नारियल का बुरादा डाल रहे हैं उतना ही इसमें milk powder भी डाल सकते हैं।
तो अभी हमने देखिए थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डाल लिया और इस तरह से हमने इसका एक जो सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार कर लिया। अब आपने जिस भी थाली या ट्रे में इसको जमाना ना, उसमें थोड़ा सा घी या ऑयल लगा लेना और इस मिक्सचर को इसमें अच्छी तरह से फैला देना। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट सा हमारा ये डो बनता है, बहुत ही ईजिली ये फैल जाना चाहिए। आपने इतना इसको सॉफ्ट रखना है। और गार्निशिंग के लिए मैंने इसके ऊपर लगा दिया पिस्ता और चम्मच से हल्का सा दबा देंगे। पंद्रह मिनट के लिए आपने इसको फ्रिज में रख देना या बाहर ही छोड़ देना, बस दस से पंद्रह मिनट में ये बर्फ़ी जमकर तैयार हो जाती है। तो बर्फ़ी हमारी अच्छी तरह से सेट हो चुकी है, साइडों से इसको कर देते हैं क्लीन और इस तरह से इसके देखिए पीसेस कट कर लेते हैं। बहुत ही बढ़िया ये वाली जो बर्फ़ी है ना, मावा की आप बर्फ़ी एक इंस्टेंट बनाना चाहते हैं तो बस पाँच मिनट में ये वाली जो बर्फ़ी है आपकी बनकर तैयार हो जाती है। खाने में बहुत टेस्टी बनती है और इस बर्फ़ी को भी है जो आप आराम से हफ्ता भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। इसी तरह से हम ये वाली जो बर्फ़ी बनाने वाले हैं ये भी खाने में बहुत टेस्टी बनती है और हेल्दी भी है। तो इस बर्फ़ी को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक पैकेट लिए भुने हुए चने, 200 ग्राम ये चने हैं और चनों का छिलका उतरा होना चाहिए। इसको आपने मिक्सर ग्राइंडर में पीसकर इस तरह से इसका एक पाउडर बना लेना है। इसके बाद हम इसमें जो चार से पाँच चम्मच डालेंगे नारियल का बुरादा, पाँच से छः चम्मच हम इसमें डालेंगे milk powder और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे हरी इलायची का पाउडर और इन सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। इसी के साथ हम इसमें जो आधा कप डालेंगे पिसी हुई चीनी और साथ में मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ इसमें ऑरेंज फूड कलर, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो कलर डाल सकते हैं, अदरवाइज़ इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इन सबको अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसमें जो चार से पाँच चम्मच डालेंगे दूध की मलाई। जैसे हम दूध को उबाल कर रख देते हैं ना, जिसके ऊपर मलाई आ जाती है, मलाई डालने से इस बर्फ़ी का टेक्सचर है जो बहुत ही स्मूथ सा आ जाएगा। तो मलाई को हमने इसमें अच्छी तरह से मिला देना है। अब हम बाइंडिंग के लिए इसमें डालेंगे उबला हुआ ठंडा दूध। दूध हमने इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एकदम से ज़्यादा दूध नहीं डालना। और आपने इसका एक सॉफ्ट सा देखिए इस तरह से डो तैयार कर लेना। दूध उतना ही डालना जिससे बस इस तरह से एक डो बन जाए। अब हम जिस भी थाली या ट्रे में बर्फ़ी जमानी है ना, उसमें इसको सेट कर देंगे और ऊपर से मैंने थोड़ा सा लगा दिया सिल्वर वर्क। पंद्रह मिनट के लिए आपने इसको फ्रिज में रख देना और पंद्रह मिनट के बाद देखिए बर्फ़ी बिल्कुल अच्छी तरह से जम चुकी है और मैं इसके इस तरह से देखिए पीसेस कट कर रही हूँ। तो ये वाली जो भी बर्फ़ी है ना, अगर आपके पास टाइम कम है और आप कुछ हेल्दी मीठा बनाना चाहते हैं तो इसको इंस्टेंट बना सकते हैं। और अगर आप इसको चीनी से नहीं बनाना चाहते, आप इसकी जगह पे इसकी जो गुड़ की शक्कर आती है ना, वो भी इसमें डाल सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये सारी रेसिपीज़ अच्छी लगी होंगी। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का।